हे गायज अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो हमारे चैनल सब्सक्राइब करना न भूले और बेल आइकन को प्रेस करें जिससे हमारी नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिले की आपको सबसे पहले एलो दोस्तों आपका हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है आज हम 5 mysterious android apps के बारे में जानेंगे जो बहुत special है और ये आपके mobile में mostly होना ही चाहिए इससे आप बहुत सारे fun कर सकते हैं और बहुत सारे advantage आपको मीलेंगे इसके तो आए इस apps के बारे में जानते हैं आखिर क्या है इनकी खासियत दोस्तों सबसे first apps का नाम है SMS editor इस apps के जरिये आप अपने mobile के message को change कर सकते हैं जैसे कि मेरे mobile में ये छारे message हैं तो मैंने उस application को download किया फ्ले स्टोर से तो आप भी वहाँ से download कर सकते हैं और इसका link मैंने description में दिया हुआ है वहाँ से आप download कर सकते हैं तो मैंने डाउनलोड किया है, यह देखिए लिखा हुआ एसमेस एडिटर, तो यह देखिए जो वहाँ पे सारे मैसेजेस थे, यहाँ पे लोड हो गया है, तो अब इसमेस कोई भी मैसेज हम लोग उपेन करते हैं, यह लेते हैं, यह मैसेज, यह देखिए यह मैसेज उपेन ह गया, get up to 30% cashback, तो इस पर क्लिक करिए, यह देखिए सारे message open हो गया, और इस पर आप जाके, यहाँ पर आप edit भी कर सकते हैं, तो मैं जैसे चैनल का नाम लिख देता हूँ, टेकनो मेट, और यहाँ पर लिख देता हूँ, good, तो इसको अब हम लोग save कर देते हैं, तो देखिए आप save option दिया है, इसको save कर दीजे, तो इसको एक बार कर जाए, don't show again, तो ok, यहाँ से इसको ok कर दीजे, save, तो देखिए, message update successfully, तो अब back चलते हैं हम लोग, देखिए, अब यहाँ message से फिर open करिए, देखिए, apply technomate, तो यहाँ पर आप कोई भी message में changes कर सकते हैं, और इसमें आप कोई भी edit कर सकते हैं message, चाहिए उसके body, data, sender या receipt info, कुछ भी change कर सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे, और इससे आपको बहुत भी बहुत सारे फायदे हैं, आप अपने किसी दोस्त को prank बना सकते हैं, या कोई भी message edit कर सकते हैं, अपने इसाप से कोई भी message खुद का बना सकते हैं, आपको इस app से बहुत सारे फायदे होंगे, आप ये apps एक बार try करिएगा, और मुझे comment में बताईएगा कि ये apps आपको कैसा लगा, तो दोस्तों, अब हम अपने दूसरे apps पे आगे हैं, जिसका नाम है hovering controls free, तो play store पे आप download कर लिजे जाके, ये खो गया है, आप यहां से इसको install कर लिजेगा, मैंने install किया हुगा है, तो इसको open करता हूँ, देखिए ये application open हो रहा है, देखिए ये application open हो गया, activate admin option, ये देखिए यहां से इसको activate करना है, इसको यहां से activate कर लिजे, activated हो गया है, और इसको यहां से on कर लिजे, आपको अप इस sensor की जरीए कोई भी application अपना on या off कर सकते हैं, इस पर एक या दो बार इस पर left to right या right to left hand करेंगे, तो यह application work करेगा, तो इसमें हम लोग कुछ choose कर लेते हैं, apps, देखिए, startup activity, Amazon को लोग इस startup activity कर लेते हैं, देखिए, यह application हो गया है, और slide ones, देखिए, इस पर सारे यह दि slide ones, तो इसको on कर लेंगे, not set, इस तु हम लोग देखिए, choose app दिया, तो देखिए, यहां से हम लोग एप को select कर सकते हैं, देखिए, यह हम लोग खोल लियें, और इसको हम लोग select कर लियें, browser activity, accept, and slide twice, इसको भी ज़ोग on करते हैं, और इस में से भी हम लोग इसको open कर लेते है तो दोस्तो हमने यहाँ पे सारे apps को select कर लिया है तो अब हम यहां सी इसको activate करते हैं यह देख़ें यह नीचे दिया हुगा है तो इसको यहां play करिए देखें Hangovering Controls started तो यह apps start हो गया है तो यह हमारे sensor यहां उपर है तीस्कोष पर हम लोग जो अक्टिवेटे करेंगे तो यहां पी यह चीज़े जो हमने एप सेलेक्ट किया हुआ है यह ओपन हो जाएंगे देखिए ब्राउजिंग अब इसको लेप टू राइट देखिए तो इसी तरीके से हम लोग और भी एप सेलेक्ट कर सकते हैं जैसे यह गेम हो गया देखिए यह गेम स्टार्ट हो गया तो इसी तरीके से हम लोग और भी फर्म्शन इस एप के जड़ी हम लोग कर सकते हैं तो इस एप से भी आप बहुत सारे फ़न कर सकते हैं अपने बहुत सारे टास्क को इजी बना सकते हैं तो इस apps को आप एक बार जरूर यूज करिएगा और मुझे बताइएगा ये apps आपको कैसा लगा मुझे तो ये apps बहुत ही useful लगता है इसलिए मैंने इसको mysterious में बोला है और भी मेरे जो apps वो mysterious ही हैं ये सारे apps आपको और कहीं जल्दी नहीं पता चलेंगे और मैं ये सिर्फ आपके लिए लेके आया हूँ तो दोस्तों अब हमारे तीसरे apps का नाम है android p rotation तो इस apps को पहले आप download कर लिजेगा link नीचे description में भी है और आप play store पे जाके इस नाम को search कर सकते हैं तो play store पे चलते हैं तो play store पे मैंने ये install किया हुआ इसको open करते हैं यह देखें यहाँ इसको on करने के लिए दे रहा है तो इसको यहाँ से start करिए rotate your device and rotation suggestion button will appear tap on it to flip the rotation देखें यहाँ पी rotation बटन दे दिया है तो इसको कर जिए ok ठीक है इसमें और भी function है आप इसको भी check सकते हैं और अब चलते हैं बैक हम लोग तो इस ही एस में ही रहते हैं तो इस application से friends आप कोई भी application यह अपनी mobile device एक बार में तुरंत रोटेट कर सकते हैं आप अपने mobile को change करेंगे जाप अपने mobile के angle को change करेंगे तो यहाँ नीचे में एक button आएगा तो यहाँ नीचे पे बटन आएगा वो भी आप सेटिंग में जाकर अगर देखेंगे तो उसमें आप अपने हिसाब से उस button को adjust कर सकते हैं लेफ्ट राइट आप यहाँ डाउन में कहीं पे भी है सेंटर में जहां पर आपको suitable लगें वहाँ पर अर्जस्ट कर लीजे तो मैंने यहाँ नीचे पर अर्जस्ट किया है तो इसको जैसे मैं कर दूँ देखिए यह लेंडिस्केप पर हो गया देखिए अब इसमें मैं यह हो दूँ मैसेज देखिए यह मेरा आउटामैटिक पर हो दिखिए इसको आप रोटेट करेंगे देखिए रोटेट पू पर यह दहुर्टी अपर आ गया है इसको लोग रोटेट कर लिए मैसेज पर जाएंगे तो फिर से बाई डेफॉल्ट हो जाएगा माल लिज़ आप कोई एपस में गया तो वो बाई डेफॉल्ट हो जाएगा लेकिन आप उस एपस को भी रोटेट कर सकते हैं इसी बटन की थुरू तो आप इस एपस को भी यूज करिए और इंजॉय करिए और मुझे कमणियों बताइएगे यह एपस आपको कैसे लगा मुझे तो यह एपस अच्छा लगा और आपके लिए भी एपस बहुत ही अच्छा होगा हमेशा बार-बार उसमें सेटिंग में जाके आपको रोटेट आउन आफ नहीं करना पड़ेगा यह आटोमेटिक में ही हो जाएगा आटोमेटिक मींस अगर आप जब करना चाहेंगे सिर्फ एक क्लिक में यहाँ पी नीचे आ जाएगा तो हमारा फोर्थ एपस है कलर फोन फ्लेश कॉल स्क्रीन थीम एलिडी तो इसके जड़िए दोस्तों हम अपने कोई भी कॉल को बेहतरीन बना सकते हैं जैसे हमारे मुबाइल पर जब भी कोई कॉल आता है बहुत सिंपल या बैग्राउंड इमेज या कुछ कॉलिंग की दिखती है पर इस एपस में हमारे एनिमेशन दिखेंगे तो प्लेश्टोर पर जाएए वहाँ डाउनलोड कीजिए तो मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है आप भी डाउनलोड कर लिजेगा और फिर इसे ओपन करिए यह हमारे अप्लिकेशन ओपन हो रहा है देखिए कलर फोन ओके इसको ओन करना है अलाउ देखिए जैसे यह देखिए सारे कॉल्स आ रहे हैं इसमें देखिए अनिमेशन कई तरह के दिए हुए देखिए ये देखिए, इसमें बहुत सारे अच्छे ऐसे animation है, देखिए, इसमें बहुत सारे animation है दोस्तों, तो आप इस apps को यूज करिए, ये आपके call में बहुत ही interesting चीजे ला देगा, अगर ये apps आपके mobile में install लेगा और आपके mobile में call आ रहा है और आप किसी के सामने है, तो ये apps उस आपके phone कितना अच्छा लगेगा उस समय, तो इस apps को आप यूज करिएगा और बताइएगा मुझे कैसा लगए ये apps आपको, और ये हमारा fifth और last application है, इसके जरीए हम TV देख सकते हैं online, तो इस apps का नाम है Never Think the TV of the Internet, तो प्लेश्टोप चलिए पहले इस apps को डाउनलोड कर ल हो, fashion show हो, या cartoon हो, जो भी चीज़े सर्च करते हैं, तो हमें वही चीज़े रिकमेंडेट करती है, होम स्क्रीन पे, तो बहुत ही कम हम लोग को नई चीज़े पता चल पाती है, तो इस apps से हम लोग को बहुत फायदा होगा, इसको इंस्टॉल हो गया तो इसको उपेर करते है यह application open हो रहा है, यह देखिए, the best of the internet every day, 100% hand-picked by humans, just pick a channel and enjoy the show, देखिए, never think इसमें देखिए, बहुत सारे यहां पर emoji type में है, तो यहां पर देखिए, take news, देखिए, take news के बारे इस सारे आने लगे, life style, life style, देखिए, gaming, इस app से आपको से एक easy step में आपके मन पसंद चीजे मिल जाएंगी, comedy, अगर आपको comedy का मने comedy देखिए, और अगर आपको sport मने sport देखिए, अगर cartoons मने cartoon देखिए, movie देखिए, तो यह app भी आपको बहुत अच्छा लगेगा, friend, तो आप इस apps को भी एक बार try करिएगा, और मु top 5 mysterious app आप डाउनलोड करिए अपनी device में और use करिए, और मुझे बताइए यह आपको कैसा लगा, और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो like करिए, subscribe करिए और comment करना मत भूलिए, तो उस comment में मुझे बताइए कि कौन सा apps आपको सबसे अच्छा लगा, और हमारे और और भी latest वीडियो आपको ऐसे ही मिलते रहेंगे, friend आज के लिए thank you